हेलो दोस्तों, मैं हूँ Amrita, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं रेसिपी लेकर आई हूँ Oreo truffles बॉल की, जो कि खाने में बहुत टेस्टी है और बनाना बहुत ही आसान। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। Oreo truffle ball बनाने के लिए मैंने दस रुपये वाला पाँच पैकेट Oreo biscuit लिया है। इन सभी बिस्किट पैकेट के बिस्किट हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं और इसे ग्राइंड करके फाइन पाउडर बना लेते हैं। बिस्किट को हमने मिक्सी में पीस लिया है और अब हम ये बिस्किट के पाउडर को एक बाउल में निकाल लेंगे और इसमें चॉकलेट गनाच हम मिक्स करते हैं। अभी मैं आधा कप मिक्स कर रही हूँ और डो बनाने में अगर और ज़रूरत महसूस हुई तो हम और भी यूज़ कर लेंगे। चॉकलेट गनाच की रेसिपी मैंने पहले डाली हुई है। आपकी सुविधा के लिए इसे मैं वीडियो ख़त्म होने के बाद डाल रही हूँ, आप यहाँ भी देख सकते हैं। गनाच और बिस्किट पाउडर को हम अच्छे से मिक्स करते हैं। आप गनाच की जगह पे चॉकलेट को मेल्ट करके यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ दूध नॉर्मल टेम्परेचर का या फिर चॉकलेट सिरप का भी आप यूज कर सकते हैं। इनमें से किसी को भी आप यूज़ करके डो बना सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। बिस्किट के पाउडर और गनाच का डो तैयार करने में मैंने टोटल आधा कप और दो बड़े चम्मच गनाच का यूज़ किया है। इसमें कभी-कभी ज़्यादा भी लग सकता है और कम भी लग सकता है। यह गनाच की कंसिस्टेंसी पे डिपेंड करता है कि वो गाढ़ी है या पतली है। तो आप अपने अनुसार इसका डो बना लें। डो बनने के बाद हम डो को ढककर पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रेस्ट होने के लिए रख देंगे। पाँच मिनट के बाद मैंने डो को फ्रिज से बाहर निकाल लिया है और एक जैसे साइज़ के बनाने के लिए मैं आइसक्रीम स्कूप से एक एक आइसक्रीम स्कूप डो लेकर फिर उसके लड्डू टाइप से बॉल बना रही हूँ। आप अपनी मनपसंद साइज़ के बॉल बनाने के लिए अपने हिसाब से स्पून का चूज़ करें और उससे माप माप के बनाएं, तो इससे आपके एक ही साइज़ के सारे बॉल्स बनेंगे। एक बार मैं फिर से दिखाती हूँ कि मैंने बॉल कैसे बनाए हैं। स्कूप से मैंने लिया और पहले लड्डू की तरह बांधा और फिर हथेलियों के बीच में गोल गोल करते हुए लड्डू बना लिए। तो इसी प्रकार हम सारे डो से बॉल बना लेंगे।
बॉल बनाकर हम सभी बॉल को एक प्लेट में रख लेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाएँ और अगर आपको अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक का बटन दबाएँ। अब इन बॉल्स को हम फ्रीज में रखेंगे। फ्रिज में रखने से पहले हम सभी बॉल्स को एक एल्युमिनियम फॉयल पे रखकर फिर प्लेट में रखते हैं। इससे जब हम फ्रिज से बाहर निकालकर बॉल्स को हटाते हैं तो वो टूटेंगे नहीं। और यदि हम एल्युमिनियम फॉयल नहीं लगाएँगे तो प्लेट से निकालने के बाद वो नीचे से टूट सकते हैं। तो इन सभी को मैंने फ्रिज में रख दिया है और अब हम चॉकलेट को मेल्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने डबल बॉयलर मेथड का यूज़ किया है। तो इसमें सबसे पहले नीचे एक सॉसपैन में मैंने पानी लिया है। पानी हम ज़्यादा नहीं लेंगे। इसके ऊपर पहले एक बाउल रखकर चेक करें, बाउल का तला पानी को छू ना रहा हो। अब हम गैस को ऑन करते हैं, पानी को बॉयल होने तक गर्म करते हैं और इसके ऊपर बाउल रख देते हैं। इसमें मैंने मोर्डे कंपनी का डार्क चॉकलेट यूज़ किया है। आप किसी और कंपनी का भी यूज़ कर सकते हैं, ये आपको ऑनलाइन ईज़िली मिल जाएगा। चॉकलेट को बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे और चॉकलेट के मेल्ट होने तक हम इसे गर्म करते हैं। आज मैं दो तरीके के ट्रफल बॉल बना रही हूँ। वाइट चॉकलेट से भी बनाऊँगी, इसीलिए मैं दूसरे बाउल में वाइट चॉकलेट को मेल्ट कर रही हूँ। इसके लिए मैंने मोर्डे कंपनी का ही वाइट चॉकलेट कंपाउंड यूज़ किया है और इसको मेल्ट होने तक हम गर्म करते हैं। चॉकलेट आप माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं। चॉकलेट को हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे और मिक्स करते रहेंगे ताकि वो एक साथ हो जाए। वाइट चॉकलेट भी मेल्ट हो गई है। अब हम फ्रीज से जो ओरियो बॉल्स हमने बनाए थे उसे निकाल लेते हैं और पहले इसे हम वाइट चॉकलेट में बना रहे हैं। तो मैंने ओरियो बॉल्स को जो वाइट चॉकलेट मेल्ट किया था उसमें डिप किया और एक फोर्क की सहायता से प्लेट पे निकाल लिया। प्लेट पे भी मैंने एल्यूमिनियम फॉइल कोट कर दिया है ताकि जब मैं इसे निकालूं तो ये चिपके नहीं। तो इस तरह मैंने दो वाइट चॉकलेट के ओरियो ट्रफल्स बनाए हैं और अब मैं इस पे आपको डेकोरेशन करके दिखाती हूँ डार्क चॉकलेट के। इसके लिए मैंने एक पाइपिंग बैग में और डार्क चॉकलेट भर लिया है और उसके टिप पे थोड़ा सा काट के इस तरह से डिज़ाइन कर दिया। अब मैं आपको डार्क चॉकलेट में ओरियो बॉल्स डालकर फिर निकाल के उसके बाद उसकी डिज़ाइनिंग करके दिखाती हूँ। इसके लिए मैंने एक बॉल को डार्क चॉकलेट में डिप किया और फोर्क की सहायता से निकाल लिया और इसे एल्युमिनियम फॉयल पर प्लेट में रख दिया। तो इसी प्रकार हम बाकी सारे बॉल्स को भी चॉकलेट में डिप करेंगे और निकाल कर एल्यूमिनियम फॉइल पर रख लेंगे। अब हमारे ओरियो truffle ball तैयार हो गए। इन्हें मैंने डार्क चॉकलेट में तैयार किया है, इसीलिए इन पर मैं वाइट चॉकलेट की डेकोरेशन कर रही हूँ। तो मैंने एक पेस्ट्री बैग लिया है। इसे आप दूध के पाउच या फिर किसी भी पॉलीथीन में डालकर भी यूज कर सकते हैं, या फिर जैसे आप मेहंदी का कोन बनाते हैं उस तरह बना के भी आप इसमें वाइट चॉकलेट डालकर यूज कर सकते हैं। और इसे इस तरह से डेकोरेट कर लिया है। अब मैं आगे वीडियो में चॉकलेट गनाच की रेसिपी शेयर कर।
पहले हम एक पैन लेते हैं और पैन में आधा कप या 30 ग्राम कोकोआ पाउडर डाल लेते हैं। अब हम इसमें दो छोटे चम्मच कॉर्नफ्लोर डालते हैं और अब इसमें आधा कप या 100 ग्राम चीनी डाल देते हैं और एक चुटकी नमक मिला लेते हैं। अब सारी सामग्रियों को हम पैन में ही अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और एक कप दूध या 240 ml दूध नॉर्मल टेम्परेचर पर थोड़ा थोड़ा करके मिलाते हैं। यदि हम एक साथ मिलाएँगे तो इसमें लम्स आ जाएँगे, इसीलिए दूध को हम थोड़ा थोड़ा करके तीन से चार बार में मिक्स करेंगे। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। अब हम पैन को मीडियम हीट गैस पर पकाते हैं। हम मिश्रण को बीच-बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो यह तले में जल जाएगा। तकरीबन चार से पाँच मिनट में इसमें उबाल आने लगता है। कोकोआ पाउडर से बनाए गए गनाच का टेस्ट बिल्कुल ही चॉकलेट से बनाए गए गनाच जैसा ही होता है। यदि आपको ज़्यादा चॉकलेट फ्लेवर पसंद है तो इसमें कोकोआ पाउडर की मात्रा बढ़ा दें और यदि कम पसंद है तो मात्रा घटा दें। यह 30 ग्राम या आधा कप की मात्रा बिल्कुल चॉकलेट जैसी ही बनती है। कोकोआ पाउडर और दूध के मिश्रण में उबाल आ गया है। अभी हम इसे और पकाएंगे जब तक कि कंसिस्टेंसी गनाच जैसी ना हो जाए। तो इसकी कंसिस्टेंसी हम बीच-बीच में देखते रहेंगे और पकाते रहेंगे। इसे हमें अब लगातार चलाना है और साइड से भी हटाते जाएंगे ताकि ये जल नहीं जाए। अब मिश्रण की कंसिस्टेंसी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। अब हम गैस बंद कर देंगे क्योंकि ठंडी होने पर ये थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी, फिर इसकी कंसिस्टेंसी पुडिंग गनाश जैसी हो जाएगी। अब हम इसमें दो टेबल स्पून बटर डालते हैं। बटर डालने से गनाश में शाइन अच्छी आती है।
और इसमें अब हम एक टीस्पून वनीला एसेंस डालते हैं। यह बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। अब बटर को हम दो मिनट तक गनाच में मिक्स करेंगे, जिससे कि गनाच में अच्छी सी शाइन आ जाती। आप गनाच को इस तरीके से बनाएं और अपने अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। Bye bye.